ओम नमः शिवा करते हैं कुछ लोग आज के दिन ब्रत भी रखते हैं ताकि शिव की विशेश क्रिपा प्राप की जा सके बाबा भोले नात के आसिरबाद के लिए आप भी शोमवार का ब्रत कर रहे हैं तो शिव ब्रत कथा को पढ़कर या सुनकर इस उपवास को पूरा करें नारत पुराड के अनसार शोमवार ब्रत में व्यक्ति को प्रायः असनान करके शिव जी को जल और बेल पत्र चढ़ाना चाहिए तथा शिव गोरी की पूजा करनी चाहिए शिव पूजन के बाद शोमवार ब्रत कथा शुननी चाहिए इसके बाद केवर एक समय ही भोजन करना चाहिए साधारन रूप से शोमवार का ब्रत दिन के तीसरे पहर तक होता है मतलब साम तक रखा जाता है शोमवार ब्रत तीन प्रकार का होता है प्रती सोमवार ब्रत शोम्य प्रदोस ब्रत और शोलह शोमवार का ब्रत इन सभी ब्रतों के लिए एक ही बिधी होती है एक समय की बात है किसी नगर में एक साहुकार रहता था उसके घर में धन की कोई कमे नहीं थी लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी इस कारण वह बहुत दुखी था पुत्र प्राप्ती के लिए वह प्रतेक सोमवार ब्रत रकता था और पूरी स्रद्धा के साथ शिव मंदिर जाकर भगमान शिव और पारवती जी की पूजा करता था उसकी भगती देखकर एक दिन मा पारवती प्रसन्न हो गई और भगमान शिव से उस साहुकार की मनो कामना पूर करने का आग्रह किया पारवती जी की इच्छा सुनकर भगमान शिव ने कहा कि हे पारवती इस संसार में हर प्राडी को उसके कर्मों का फल मिलता है और जिसके भाग्य में जो है उसे भोगना पड़ता है लेकिन पारवती जी ने शाहुकार की भक्ती का मान रखने के लिए उसकी मनो कामना पूर करने की इच्छा जताई माता पारवती के आग्रह पर सिव जी ने शाहुकार को पुत्र प्राप्ती का बरदान तो दिया लेकिन साथ ही यह भी कहा कि उसके बालक की आयू कीवल बारह वर्शोगी माता पारवती और भगवान सिव की बातचित को शाहुकार सुन रहा था उसे ना तो इस बात की खुशी थी और ना ही दुख वह पहले की भाती सिव जी की पूजा करता रहा कुछ समय के बाद साहुकार के घर एक पुत्र का जन्म हुआ जब वह बालक ग्यारह वसका हुआ तो उसे पढ़ने के लिए कासी भेद दिया गया साहुकार ने पुत्र के मामा को बुलाकर उसे बहुत सारा धन्दिया और कहा की तुम इस बालक को कासी बिद्या प्राप्ती के लिए ले जाओ और मार्ग में यग्य कराना जहां भी यग्य कराओ वहां ब्रामणों को भोजन कराते और दच्छिरा देते हुए जाना दोनों मामा भांजे इसी तरह यग्य कराते और ब्रामणों को दान दच्छिरा देते कासी की ओर चल पड़े रात में एक नगर पड़ा जहां नगर के राजा की तन्या का विवाह था लेकिन जिस राजकुमार से उसका विवाह होने वाला था वह एक आकसे काना था राजकुमार के पिता ने अपने पुत्र के काना होने की बात को छुपाने के लिए एक चाल सोची साहुकार के पुत्र को देखकर उसके मन में एक विचार आया उसने सोचा की केवन इस लड़के को दुलहा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दूँ विवाह के बाद इसको धन देकर विदा कर दूँगा और राजकुमारी को अपनी नगर ले जाऊंगा लड़के को दुलहे के वस्तर पहनाकर राजकुमारी से विवाह कर दिया गया लेकिन साहुकार का पुत्र इमांदार था उसे यह बात नयाय संगत नहीं लगी उसने अवसर पाकर राजकुमारी के चुण्नी के पल्ले पर लिखा कि तुम्हारा विबाह तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के संग तुम्हें भेजा जाएगा वह एक आकसे काना है मैं तो कासी पढ़ने जा रहा हूँ जब राजकुमारी ने चुन्नी पर लिखी बाते पढ़ी तो उसने अपने पिता को यह बात बताई राजा ने अपनी पुत्री को भिदार नहीं किया जिससे भारात वापस चली गई दूसरी ओर शाहुकार का लड़का और उसका मामा कासी पहुचे और वहां जाकर उन्होंने यग्य किया जिस दिल लड़के की आयू बारह साल की हुई उसी दिन यग्य रखा गया लड़के ने अपने मामा से कहा की मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है मामा ने कहा की तुम अंदर जाकर सो जाओ सीव जी के वर्दा अंसार कुछ ही दिर में उस बालक के प्राड निकल गए मृत भानजे को देख उसके मामा ने बिलाप सुरू किया शैयोग बस उसी समय सीव जी और माता पारवती उधर से जा रहे थे पारवती ने भगवान से कहा श्वामी मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहा आप इस ब्यक्ती के कष्ट को अवश्य दूर करें जब सीव जी मित बालक के समीप गए तो वह बोले कि यह उसी साहुकार का पुत्र है जिसे मैंने बारह वर्ष की आयू का बरदान दिया अब इसकी आयू पूरी हो चुकी है लेकिन मात्रिभाव से विभोल माता पारवती ने कहा कि हे महादेव आप इस बालक को और आयू देने की कृपा करें अन्यथा इसके बियोग में इसके माता पिता भी तडप तडप कर मर जाएंगे माता पारवती के आग्रह पर भगवान सीव ने उस लड़के को जीवीत होने का बरदान दिया सीव जी की किरपा से वह लड़का जीवीत हो गया सिच्छा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की योज चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुचे जहा उसका विबाह हुआ था उस नगर में भी उन्होंने यग्य का आयोजन किया उस लड़की के ससुर ने उसे पहचान लिया और महल में ले जाकर उसकी खातिरदारी की और अपनी पुत्री को बिदा किया इधर साहुकार और उसकी पत्नी भूखी प्यासे रहकर बेते की प्रतिच्छा कर रहे थे उन्होंने प्रड कर रखा था कि यदि उन्ही अपने बेते की मृत्यु का समाचार मिला तो वह भी प्राड त्याग देंगे परंतु अपने बेते के जीवी थोने का समाचार पाकर वह बेहत प्रसन्न हुए उसी रात भगवान सीव ने ब्यापारी के स्वपन में आकर कहा हे स्रेष्टी मैंने तेरे शोमवार के ब्रद करने और ब्रद कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है इसी प्रकार जो कोई शोमवार ब्रद करता है या कथा सुनता और पढ़ता है उसके सभी दुख दूर होते हैं और समस्त मनों कामनाएं पूर होती हैं